Poset lattice और बुलियन अलजेब्रा के चैप्टर में हम लोग अपना सिक्स्थ टॉपिक स्टार्ट कर चुके थे प्रीवियस लेक्चर में दैट वाज semi lattice और सेवंथ टॉपिक भी मैंने साथ साथ बता दिया था दैट इज lattice. साथ साथ हम लोग क्यों पढ़ रहे थे इन टॉपिक्स को, क्योंकि ये बिल्कुल मिलते जुलते थे, डेफिनेशंस लगभग सेम थी, है ना। अच्छा, और मैंने जो भी प्रीवियस लेक्चर में आपको पढ़ाया था मैं फटाफट से आपको समरी दे देता हूँ और फिर हम लोग अपनी आज की क्लास स्टार्ट करेंगे। देखो भाई, मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में समझाया था semi lattice एक्चुअली दो टाइप का होता है, एक मीट semi lattice और एक join semi lattice. Meet semi lattice, meet semi lattice की डेफिनेशन क्या थी भाई, in a poset a comma r for all x comma y belong to A, GLB of x comma y must exist and belong to A. इसका मतलब सिंपली क्या था भाई, कोई भी पेयर उठा लेना, है ना, मतलब जितने भी पेयर एग्जिस्ट करते होंगे इन द सेट ए, हर एक पेयर के लिए हमारे को जीएलबी मिलनी चाहिए। जीएलबी मतलब ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड, है ना, जिसको हम लोग मीट भी बोलते थे और इनफिमम भी बोलते थे। सब मैंने प्रीवियस लेक्चर में आपको समझाया था। अच्छा, ऐसे ही ज्वाइन semi lattice की डेफिनेशन थी भाई, ज्वाइन semi lattice की डेफिनेशन थी in a poset a comma r for all x comma y belong to A, LUB of x comma y must exist and belong to A, ठीक है। LUB मतलब least upper bound, least upper bound का हमने दूसरा नाम क्या होता था भाई, ज्वाइन और सुप्रीमम, है ना। तो मतलब हर एक पेयर के लिए अगर LUB एग्जिस्ट कर रहा है तो हम उसको ज्वाइन semi lattice कहते हैं, अगर हर एक पेयर के लिए GLB एग्जिस्ट कर रहा है तो हम उसको मीट semi lattice कहते हैं, और अगर दोनों एग्जिस्ट कर रहे हैं हर एक पेयर के लिए, मतलब हर एक पेयर के लिए GLB और LUB दोनों एग्जिस्ट कर रहे हैं तो हम उसको lattice कहते हैं ना। ये हमारा सेवंथ टॉपिक था अभी syllabus के अकॉर्डिंग, तो हमने सिक्स्थ और सेवंथ दोनों इकट्ठे साथ साथ देखे थे, ठीक है जी। चलो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। अच्छा, तो फिर हमने नोटेशन बताई थी आपको जीएलबी और एलयूबी के लिए। मैंने क्लियर कट आपको समझाया था कि ये जो जीएलबी और एलयूबी हैं ये एक्चुअली किसी भी सबसेट ऑफ ए पोसेट के लिए एग्जिस्ट करती हैं, बट lattice थ्योरी में हम लोग पेयर वाइज चलते हैं, इसलिए हम लोग इसको बाइनरी ऑपरेशन की तरह मानेंगे। ये मैंने सारे पॉइंट्स लिखे हुए थे और आपको नोटेशन समझाई थी कि जीएलबी एक्स कोमा वाई या तो सेट फॉर्मेट में ऐसे लिख दो, या फिर मीट एक्स कोमा वाई लिख दो, या इन्फिमम एक्स कोमा वाई लिख दो, या फिर एक्स एंड वाई टाइप लिख दो, है ना। ये एंड वाला वही Logic से मैंने उठाया है। अच्छा, L U B X comma Y या join X comma Y, supremum X comma Y या एक्स और वाई, इस टाइप से आप बोल सकते हो। मैंने थोड़ा सा कारण भी समझाया था, मतलब याद रखने का तरीका समझाया था कि ये, ये जो और वाला सिंबल है एल यू बी है ना, तो ये और और यू एज इज लग रहा है, तो इसलिए हम इसको एल यू बी टाइप बोलेंगे और को एल यू बी बोलेंगे, और ये जो एंड होगा उसको जी एल बी बोलेंगे, है ना। थोड़ा थोड़ा मैंने आपको क्लियर करने की कोशिश की थी और अच्छे से समझाया भी था कि जी एल बी मतलब ऊपर की तरफ हम लोग जा रहे हैं ना, और सॉरी जीएलबी का मतलब नीचे की तरफ आ रहे हैं, और एलयूबी का मतलब क्या होता था भाई, ऊपर की तरफ जा रहे हैं, बट इनके सिंबल्स हम लोग उल्टे लेते थे ना। ये देखो जैसे मैंने डायग्राम में समझाया था, एलयूबी देखो ऊपर जा रहा है और जीएलबी नीचे आ रहा है, लेकिन फिर जब मैंने सिंबल बताया था तो मैंने कहा था इनका एकदम अपोजिट लेके आना है। आई थिंक आपको याद आ रहा होगा, मैंने सब एक्सप्लेन किया भी था, है ना। ओके जी, और उसके बाद मैंने सेट के भाषा में समझाने की कोशिश की थी कि दो सेट है हमारे पास एस वन एस टू, तो L U B will be S one union S two और G L B will be S one intersection S two, तो इसलिए ये यूनियन और इंटरसेक्शन वाले सिंबल्स ही, मतलब ये और और एंड टाइप, इसी टाइप से हम लोग लेते हैं, ना। आई थिंक याद आ रहा होगा आप लोगों को। अच्छा जी, और फिर मैंने कहा था कि कुछ एग्जांपल्स हमें देखने हैं, ऐसे डायग्राम के फॉर्मेट में भी कुछ एग्जांपल देखेंगे और पोसेट की तरह की तरह से भी कुछ एग्जांपल्स देखेंगे, और एग्जांपल में हम लोग सब चेक करेंगे, meet semi lattice, join semi lattice और lattice, ठीक है। ओके जी, तो पहला एग्जांपल हमने उठाया था जी one two three, it was a toset. तो टोसेट का क्या मतलब था भाई, देखो for every pair of element GLB और for every pair of element L U B, तो अब मैंने वो समरी में बताया था ना, मतलब रिवीजन के टाइम के लिए कि for every pair of element GLB exist करते हैं तो उसको मीट semi lattice कहते हैं, for every pair of element L U B exist करते हैं तो उसको जॉइंट semi lattice कहते हैं, for every pair of element GLB LUB दोनों एग्जिस्ट करते हैं तो उसको लैटिस कहते हैं, है ना। मैं थोड़ा थोड़ा तेज तेज बोल रहा हूँ क्योंकि ये समरी चल रही है यार, कुछ नहीं है ना, अभी तो आज की क्लास हम स्टार्ट करेंगे, जैसे जैसे को समरी में फटाफट चीजें आपको रिपीट करा रहा हूँ, ठीक है जी, ओके जी। तो फिर वही बात है, मैंने आपको समझाया था भाई तीन एलिमेंट है तो थ्री सी टू मतलब थ्री पेयर्स हमें चेक करना पड़ेगा, है ना। तो फिर वही बात है, बहुत टाइम वेस्ट होगा, तो फिर मैंने प्रॉपर फिर भी आपको चेकिंग करके समझाया भी था, और बस अब मैं नीचे आ रहा हूँ प्लीज, है ना, बार बार चीजें रिपीट करूंगा तो टाइम बर्बाद होगा और कुछ नहीं। हाँ जी, तो हमने फाइनली समरी में आपको समझाया था कि every toset is a lattice, है ना। तो वन वे थ्योरम थी टोसेट इंप्लाइज लैटिस, क्योंकि एवरी टोसेट इज लैटिस मतलब toset implies lattice. This is one way theorem. One way theorem क्यों थी? क्योंकि इसका कन्वर्स ट्रू नहीं था, लैटिस होगा तो टोसेट होगा, दिस इज नॉट ट्रू। मैंने एक एग्जांपल के थ्रू आपको शो किया था, है ना, और अच्छे से समझाया भी था कि चार एलिमेंट है तो फोर सी टू मतलब छह, छह पेयर्स आपको चेक करने पड़ेंगे, बट छह पेयर चेक करने की जरूरत नहीं होती क्योंकि जो एलिमेंट्स आपस में रिलेटेड होते हैं उनके लिए जीएलबी और एलयूबी हमारे पास ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रही होती है, है ना। ये मैंने आप क्लियर भी किया था ना आप लोगों को। ये देखो जैसे एक्स और वाई रिलेट कर रहे हैं आपस में, तो हमारा एलयूबी क्या होगा भाई, एक्स और वाई विल बी वाई और GLB will be your X, है ना। ये सब चीजें मैंने बताया था भैया ना, प्लीज बार बार मेरे से रिपीट करने मत करवाओ, आपको सब याद होगा, ठीक है जी। तो लैटिस इंप्लाइज टोसेट वाली बात गलत थी, तो फोर सी टू मतलब सिक्स, छह कॉम्बिनेशन हमें चेक करने थे, मतलब छह पेयर की चेकिंग करनी थी, बट छह के छह पेयर हमें चेक करने की जरूरत नहीं पड़ती थी क्योंकि जो पेयर आपस में रिलेटेड होते थे उनकी तो ऑलरेडी जीएलबी और एलयूबी एग्जिस्ट कर ही रही होती थी, वो हमने अभी देख लिया ऊपर। ये देखो जिसमें मैंने अभी आपको सिखाया है ऊपर, है ना, ये सब हमने देख लिया। अच्छा, फिर बात आती है जो पेयर्स रिलेटेड नहीं है सिर्फ उनकी चेकिंग करना, तो यहाँ पे हमें समझ में आया बी और सी रिलेट नहीं कर रहा, तो बस हमने फिर चेकिंग करा सब कि एल यू बी ऑफ बी और सी लीस्ट अपर बाउंड, तो डी आ रहा है, और L greatest lower bound B और सी की क्या आ रही है भाई, ए आ रहा है ना। तो वही बात है, मिल गया तो हम सिंपली क्या कहते हैं भाई लैटिस है, लैटिस है तो इसका मतलब क्या है, और साथ साथ देखो ये टोसेट नहीं है, तो हमारा डायरेक्टली इनडायरेक्टली प्रूफ आ गया कि कन्वर्स इज नॉट ट्रू, है ना। हाँ जी, तो फिर वही बात, चार क्वेश्चन बनते थे, मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि टोसेट प्लस लैटिस एकदम ठीक है, ये बात डायरेक्ट होगी ये बात तो है ना, मतलब, और ये हो गया इसका कन्वर्स, वो फॉल्स है, अभी प्रूव किया, ये इनवर्स, इनवर्स और कन्वर्स एकदम इक्विवेलेंट होते हैं, तो वो भी फॉल्स आ रहा है। चेक करने की जरूरत नहीं है, आप एग्जांपल सोचो ये सब करो, कुछ नहीं करना, सिंपल भाई चार क्वेश्चन बनते हैं, चारों चारों क्वेश्चन सीधे सीधे Logic के थ्रू आप इनको प्रूव कर सकते हो, ठीक है जी। और, और लास्ट कॉन्ट्रा पॉजिटिव होता है, कॉन्ट्रा पॉजिटिव और डायरेक्ट एकदम सेम होते हैं, तो ठीक है जी, ये दोनों इक्विवेलेंट है, मतलब not lattice implies not not toset, ये बात बिल्कुल ठीक है। मतलब अगर हमारे पास कोई हेसे डायग्राम गिवन है और कोई पोसेट गिवन है और मैं कहता हूँ कि वो लैटिस नहीं है, तो हम सिंपली उसको क्या कह सकते हैं भाई, वो टोसेट भी नहीं है। बात एकदम सिंपल है ना, आई थिंक क्लियर हो रहा होगा सबको, मेरे ख्याल बोलने की जरूरत नहीं, दोबारा से बोल रहा हूँ भाई। देखो टोसेट दे दे, मतलब सॉरी, या तो पोसेट दे दे आप लोगों को या फिर हेसे डायग्राम दे दे, बात तो बराबर है ना। हेसे डायग्राम देंगे तो थोड़ा और आसान हो जाता है काम, बट मेन बात क्या है, आपको बेसिक सी बात समझानी चाहिए, चाहे हमारे पास हेसे डायग्राम गिवन हो चाहे हमारे पास कोई पोसेट गिवन हो, अगर वो लैटिस नहीं है तो वो टोसेट भी नहीं होगा। बस सिंपल बात है। तो सिंपल ट्रू फॉल्स में सीधे सीधे क्वेश्चन आते हैं कि if poset is not a lattice then it is not a toset. Yes, बिल्कुल ठीक है ये बात, ठीक है। ज्यादा सोचने समझने की जरूरत नहीं है, gate एग्जाम में बैठे बैठे आपको सब चीजें आराम से आ जानी चाहिए, क्योंकि चार क्वेश्चन सीधे सीधे बनते हैं, मैं आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, ठीक है। तो आपको मन में जैसे ये सब आया कि if it is not a lattice then it is not a toset and so on, तो दिमाग में फटाफट घंटी घंटी बजनी चाहिए कि टोसेट इंप्लाइज lattice, तो वन वे थ्योरम हमें सर ने बता रखी थी, तो बस उससे ही हम उसका कॉन्ट्रा पॉजिटिव वर्जन देख रहे हैं तो ये आ रहा है, तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट ये स्टेटमेंट भी ठीक है, है ना। I think clear हो रहा होगा सबको। चलो ठीक है जी, ओके जी। तो फाइनली फिर हमने आपको समझाया था कि लेस देन और इक्वल टू वाली रिलेशन बन रही है तो ये इस टाइप से टोसेट बनता है, ग्रेटर देन इक्वल टू वाली रिलेशन बन रही है तो इस टाइप से टोसेट बनता है। तो जीएलबी अगर हमारे पास ग्रेटर देन इक्वल टू वाली चल रही होगी तो थोड़ा सा उल्टा काम हो जाता है ना। जैसे देखो अगर लेस देन इक्वल टू वाली रिलेशन चल रही है हमारे पास तो एलयूबी जब हम निकाल रहे होंगे तो वो मैक्सिमम आएगा, अपर वाला मतलब ऊपर वाला है ना, और जीएलबी मतलब नीचे वाला मतलब मिनिमम। ऑब्वियसली बात आई थिंक समझ पा रहे होंगे। तो टोसेट है तो एक्स और वाई ऑब्वियसली बात रिलेट करेंगे। टोसेट का मतलब क्या होता है भाई, every pair of element is related, है ना, मतलब या तो एक्स रिलेट कर रहा होगा वाई से या वाई रिलेट कर रहा होगा एक्स से। हाँ जी, तो सीधी सी बात है भाई, जो भी सिचुएशन होगी हम सिंपली इतना कह सकते हैं कि अगर एलयूबी आप निकाल रहे हैं एक्स और वाई का, तो दोनों में से जो भी सबसे, दोनों में से जो भी बड़ा होगा ना that will be LUB, और जो दोनों में से छोटा होगा that is GLB, है ना, सिंपल बात है एकदम। अच्छा जी, सिमिलरली जब हमने ये देखा कि ग्रेटर देन इक्वल टू वाली रिलेशन देखी थी तो उसमें हमने बिल्कुल उल्टा कर दिया था, जीएलबी हमारा मैक्सिमम आया था और एलयूबी हमारा मिनिमम आया था। प्लीज मैं बार बार चीजें रिपीट नहीं कर रहा हूँ, मैंने सब प्रॉपरली प्रूफ के साथ आपको समझाया था प्रीवियस लेक्चर में, ठीक है जी। तो अब हमने फिर ये भी लिख लिया था कि every toset is a lattice and hence meet semi lattice and join semi lattice also. Obviously बात है अगर lattice है तो मीट semi lattice और जॉइन semi lattice भी होगा ही होगा, but vice versa not true, क्योंकि ये वन वे थ्योरम है। अच्छा जी, फिर हमने थर्ड एग्जांपल देखा था। थर्ड एग्जांपल मैंने आपको समझाया था भाई seven you can say vertices हैं इस ऐसे डायग्राम में, तो सेवन सी टू मतलब ट्वेंटी वन पेयर चेकिंग करनी पड़ेगी, बट ट्वेंटी वन पेयर की चेकिंग नहीं करनी क्योंकि जो ऑलरेडी रिलेटेड है उनको हम छोड़ सकते हैं। तो अनरिलेटेड पेयर देखो, अनरिलेटेड पेयर से दो निकले, बी और सी और ई और एफ, तो उसमें हमने प्रॉपरली चेक करके देख लिया था कि जीएलबी और एलयूबी एग्जिस्ट कर रहा था, तो इसलिए ये lattice निकल आया था, ठीक है। और, और ऑब्वियसली lattice निकल आया तो मीट semi lattice और ज्वाइन semi lattice भी है ही है। तो मैं लिख देता हूँ यहीं पे lattice आ गया तो मीट semi lattice भी है ही है और ज्वाइन semi lattice भी है ही है, ठीक है जी। अच्छा जी, चलो अब हम आते हैं अपने फोर्थ एग्जांपल पे, ठीक है। अब हम अपनी आज की क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। लो जी, फोर्थ एग्जांपल अब दिखा रहे हैं। ये रिवीजन में इसलिए कराई है क्योंकि ये टॉपिक थोड़े से कंफ्यूजिंग है, थोड़े से क्या बहुत कंफ्यूजिंग है और बहुत सारे स्टूडेंट्स इस बात में कंफ्यूज होते हैं। मैं नहीं बता रहा, मेरा एक्सपीरियंस बता रहा है। जब मैं ऑफलाइन क्लासेस में पढ़ाता था तो बच्चों को बहुत कंफ्यूजन आता था, इसलिए मैंने फटाफट से आपको समरी दे दी ताकि सारा कुछ आपको फटाफट से रिवाइज हो जाए और फिर अब हम लोग अपनी क्लास स्टार्ट कर पाएंगे, ठीक है। बाकी अगर आपको लगता है कि मेरे को समरी नहीं देनी चाहिए, हमें सारा कुछ आता है क्योंकि ऑनलाइन क्लास है, आप प्रीवियस लेक्चर देख सकते हैं एंड सो ऑन, तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना, तो मैं आगे से समरी आप लोगों को नहीं दूंगा, ठीक है। बाकी जैसे आपको ठीक लगे आप मुझे बता देना, मैं आपके जैसे भी आप कमेंट्स करेंगे, जैसे जो भी मेजोरिटी स्टूडेंट्स बोलेंगे कि समरी देनी चाहिए तो मैं दूंगा, नहीं देनी चाहिए तो मैं छोड़ दूंगा, ठीक है। ओके ठीक है, चलो ओके। अब हम लोग अपना फोर्थ एग्जांपल देखते हैं। देखो भाई फोर्थ एग्जांपल क्या है, again very very simple example, ये देखो।
हेक्सागन बनाते हैं हम लोग, ठीक है। This is our Hasse diagram. तो मैं बार बार समझा रहा हूँ, अभी हैसे डायग्राम की बात कर रहे हैं, फिर हम लोग डायरेक्टली पोसेट की बनोगे उसकी चेकिंग करेंगे कि वो लैटिस है या नहीं, ठीक है। मतलब हैसे डायग्राम दे दूंगा, सीधा पोसेट दूंगा। अभी तो हैसे डायग्राम देके पूछ रहा हूँ तो ऑब्वियसली बात है कोई पोसेट होगा उसके कोरस्पॉन्डिंग, मतलब कोई पोसेट होगा उसके लिए आपको हैसे डायग्राम गिवन है, उसके लिए हम लोग चेकिंग कर रहे हैं कि वो लैटिस है या नहीं है, क्योंकि ऑब्वियसली कोई पोसेट ही हमारा लैटिस बन सकता है, है ना। समझ पा रहे हो कि नहीं? ये देखो मैं आपको वैसे थोड़ा सा समझा देता हूँ। ये देखो जैसे हमारी शुरुआत कैसे हुई, पोसेट से, पोसेट से शुरुआत हुई थी, पोसेट से फिर हम लोग आगे बढ़ गए थे टोसेट की तरफ, टोसेट से फिर आगे हम लोग बढ़ गए थे वोसेट की तरफ, याद है कि नहीं? पोसेट में अगर हर एक एलिमेंट आपस में रिले, आप, हर एक पेयर ऑफ एलिमेंट रिलेटेड है तो टोसेट होगा, और फिर आगे वेल ऑर्डर्ड सेट की भी डेफिनेशन बताई थी एंड सो प्लीज मैं वो सब रिपीट नहीं करूंगा। तो मतलब बेसिक कंसेप्ट हमारा पोसेट ही है। पोसेट से फिर हमने टोसेट और वोसेट की बातें की थी, फिर अब हम लोग पोसेट, पोसेट से फिर semi lattice की तरफ आ रहे हैं, है ना, मीट और join, semi lattice and so on, और उसके बाद फिर हम लोग लैटिस की तरफ आ रहे हैं, लैटिस से फिर हम लोग आगे बढ़ जाएंगे बूलियन अलजेब्रा की तरफ, ठीक है जी। ओके, तो ये सब आपको याद रखना है। और ये देखो मतलब वही बात है, इनमें रिलेशन भी मैंने आपको समझा दिया कि अगर टोसेट होगा तो वो लैटिस जरूर होगा, ठीक है। आई थिंक समझ में आ रहा होगा सबको। ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है भाई, ये आपको रोड मैप बता रहा है अच्छे से कि हम लोग कहाँ चल रहे हैं और हमने आगे कहाँ तक जाना है, ठीक है। प्लीज इस पे स्टार मार्क कर लो और अच्छे से नोट कर लेना, ठीक है जी। तो बेसिक कंसेप्ट तो पोसेट ही है, वहीं से ही हम सारा कुछ निकाल रहे हैं। तो पोसेट के कॉरस्पॉन्डिंग हमारे पास फिलहाल ये जो अभी क्वेश्चंस करा रहा हूँ इसमें पोसेट होगा कोई, उसके कॉरस्पॉन्डिंग हैसे डायग्राम गिवन है और हम हैसे डायग्राम की चेकिंग कर रहे हैं कि लैटिस आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो हैसे डायग्राम से थोड़ा सा आसान हो जाता है काम, हमारे को सब कुछ आंखों के आगे दिख रहा है तो हम बहुत जल्दी पता लगा लेते हैं जीएलबी एलयूबी क्या है एंड सो ऑन, तो बहुत जल्दी और बहुत आराम से काम हो जाता है। बाकी अगर पोसेट ही गिवन होगा डायरेक्टली तो फिर उससे उसके लिए हम लोग कैसे चेकिंग करेंगे वो हम अभी थोड़ी देर में बात करेंगे। एक तो सिंपल तरीका आपको समझ में आ ही रहा होगा, जो भी पोसेट गिवन होगा आप उसका ऐसे डायग्राम बना लो, ऐसे डायग्राम बना के चेकिंग कर लो। बट ये वही बात है, ज्यादा अच्छा तरीका नहीं है, मैं आपको अभी एग्जांपल्स कराऊंगा तो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। वो सब स्टैंडर्ड एग्जांपल्स हैं, आपको सिंपल याद रखने पड़ेंगे। याद क्या मतलब एक बार समझ लोगे अच्छे से तो वो एग्जाम्पल gate एग्जाम में आएंगे और आपको अच्छे से अटेम्प्ट हो जाएंगे, तो आपको टेंशन वाली बात नहीं आएगी, ठीक है जी। ओके जी, चलो अब ये हमारे पास हेक्सागन गिवन है, हमें पता लगाना है क्या ये आ, लेट, semi lattice है और मतलब meet semi lattice, join semi lattice है या लैटिस है एंड सो ऑन, हमें पता लगाना फटाफट से क्या है, ठीक है जी। वही बार बार मैं समझा रहा हूँ भाई, six you can say what is है तो सिक्स सी टू है ना, तो six into five divided by two मतलब फिफ्टीन, फिफ्टीन या पेयर्स की चेकिंग करनी पड़ेगी, बट नहीं करेंगे, अनरिलेटेड पेयर्स की ही चेकिंग करेंगे। मेरे को जरा समझाओ फटाफट से अनरिलेटेड पेयर यहाँ पे कौन कौन से हैं, अगर आप मेरे को ये बताएंगे ना तो मैं समझ जाऊंगा आपके कंसेप्ट एकदम क्लियर है। बताओ भाई कौन कौन से पेयर्स हैं जो रिलेट नहीं कर रहे हैं आपस में। हाँ जी देखो भाई, एक तो बी सी पेयर ये रिलेट नहीं कर रहा है, ना तो बी रिलेट कर रहा है सी से, ना सी रिलेट कर रहा है बी से। ऐसे ही डी और ई है ना, और जो आप गलती कर सकते थे वो मैं यही पहले बता रहा हूँ, बी और ई ये भी आपस में रिलेट नहीं कर रहे, ठीक है, आप प्लीज देख पा रहे होगे। सिमिलरली सी और डी ये भी आपस में रिलेट नहीं कर रहे। चलो अब हमारा मेन काम बचता है फटाफट से चेकिंग करना जीएलबी और एलयूबी इनकी क्या है। अगर मैंने ये बता दी तो हमारा काम खत्म, और मैं आपको सिंपली क्या कह दूंगा कि ये लैटिस है ना, क्योंकि हर एक पेयर के लिए जीएलबी और एलयूबी मिल जाएगी तो ये लैटिस, लैटिस है तो ऑब्वियसली semi lattice भी है ही है, मतलब मीट semi lattice और जॉइंट semi lattice भी ऑब्वियसली आ जाएगा, ठीक है। तो फटाफट से हम लोग चेकिंग करते हैं जरा, ठीक है। ओके देखो भाई बी और सी के लिए, देखो बी और सी के लिए हम लोग क्या करेंगे, देखो भाई हम्म बी सी, तो बी बी और सी बताओ, ठीक है, मतलब एल यू बी बताओ भाई बी और सी का। एल यू बी ये ऊपर कहाँ जाके, कहाँ जाके मिल रहे हैं, देखो ऊपर ये दोनों एफ पे जाके मिल रहे हैं ना, I think आपको देखते समझ में आ रहा होगा। देखो बी तो डी से ऊपर जाके मिल रहा है बट सी तो नहीं मिल रहा ना, ऐसे सी ई से मिल रहा है बट बी तो नहीं मिल रहा ना, तो एफ से ये दोनों मिल रहे हैं ना, तो ऑब्वियसली बात है एक ही एलिमेंट है, तो I think मेरे ख्याल से मेरे को बोलने की जरूरत नहीं है, मैंने प्रीवियस लेक्चर में भी आपको समझा रखा है। तो बी और C will be F only. अच्छा सिमिलरली अब आप जरा मुझे समझाओ B and C will be equal to what, B and C will be equal to what, नीचे कहाँ आ रहे हैं भाई ए पे, ठीक है जी, तो मिल रहा है। अच्छा सिमिलरली डी और ई की बात करो, डी और ई, डी और E will be equal to F, D and E that will be equal to A. मैं प्लीज जल्दी जल्दी कर रहा हूँ, ये सब चीजें मैं आपको प्रीवियस लेक्चर में समझा चुका हूँ, है ना। एक्सट्रीमल एलिमेंट्स ऑफ पोसेट का वो देखो shortcuts to find extremal elements of poset, ये वीडियो देखो मैंने वहां सब एक्सप्लेन किया था, ठीक है। बार बार बोलूंगा तो टाइम बर्बाद होगा, आप अपने से चेक कर पा रहे होगे। सिमिलरली बी और ई बताओ भाई, बी और ई देखो ऊपर कहाँ जा रहे हैं, ये एफ पे जा रहे हैं। B and E, B and E कहाँ जा रहे हैं भाई, अरे भाई ये तो एक मिनट, ये थोड़ा सा ठीक कर लूं मैं, इक्वल टू अच्छे से आ नहीं रहा है इसमें। हाँ तो बी एंड ई बताओ नीचे कहाँ आ रहे हैं भाई, ए पे आ रहे हैं, ठीक है जी। अच्छा जिसके बाद सी और डी, ठीक है जी, ऊपर देखो सी और डी ऊपर कहाँ जा रहे हैं, ऊपर सी और डी ऊपर एफ पे जा रहे हैं, और सी एंड डी नीचे देखो कहाँ आ रहे हैं, सी एंड डी नीचे ए पे आ रहे हैं, ठीक है जी। सारा कुछ मिल गया, बस हमारा काम खत्म, है ना। चार पेयर थे, चारों पेयर की चेकिंग मैंने आपको करके दिखा दी, जीएलबी एलयूबी सब कुछ मिल रहा है। तो इसका मतलब जो हमारा फोर्थ एग्जाम्पल है it will be obviously lattice, ठीक है जी। तो मैं नीचे करके लिख देता हूँ। तो जो फोर्थ एग्जाम्पल है ये भी लैटिस हो गया, ठीक है, या रादर ऊपर ही लिख देता हूँ यहीं पे साथ साथ, ठीक है, ताकि आपको याद रहेगा। तो ये एक लैटिस है, और अगर क्योंकि ये लैटिस आ चुका है तो इसका मतलब ऑब्वियसली semi lattice भी है, मतलब मीट semi lattice भी है और ज्वाइन semi lattice भी है, ठीक है। मेरे ख्याल से मेरे को बोलने की जरूरत नहीं है। चलो जी, अब आ जाओ जी फिफ्थ एग्जाम्पल पे, ठीक है, let's jump to fifth example, ठीक है जी। ये देखो, अगर हमने ये बनाया तो A B C D E और एफ, बोलो भाई फटाफट से क्या है ये। देखो आराम से देखो, देखते ही अगर आपकी थोड़ी सी प्रैक्टिस अच्छी होगी आपको देखते ही समझ में आ जाएगा। अनरिलेटेड पेयर्स की चेकिंग करनी है, ई और एफ उठाना जरा, ई और एफ ऊपर कहाँ जाके मीट कर रहे हैं, मतलब ऊपर कहाँ जाके ज्वाइन हो रहे हैं, कहीं नहीं ज्वाइन हो रहे। ये ओपन एट द टॉप है, टॉप पे ओपन है ये डायग्राम, समझ पा रहे हो? ओपन क्यों? क्योंकि टॉप यूनिक नहीं है, यहाँ पे दो दो टॉप है। ये देखो, ये देखो मैं हाईलाइट करके दिखाता हूँ, दो दो टॉप है, ई भी और एफ भी, दो टॉप है ना, तो मतलब इसको हम बोलते हैं ओपन एट द टॉप, लिख देता हूं मैं open at the top, open at the top. और अगर ओपन एट द टॉप है तो याद रखना है वो नेवर लैटिस, वो लैटिस कभी नहीं हो सकता। कॉमन सेंस समझ आ रहा है भाई, ई और एफ ऊपर मतलब यू कैन से ज्वाइन कहाँ कर रहे हैं, ज्वाइन कर ही नहीं रहे, तो इसका मतलब ज्वाइन नहीं करे तो इसका मतलब क्या हुआ भाई, एल यू भी हमें नहीं मिल रहा है ना, तो मतलब सिंपल नेवर लैटिस। आप ब्रैकेट में लिख लेना, ठीक है, मैं नीचे लिख देता हूँ ब्रैकेट में, बिकॉज, बिकॉज क्या गड़बड़ है भाई, ई और एफ आपको नहीं मिलने वाला, ठीक है। ओपन एट द टॉप है तो जो, जो भी टॉप पे एलिमेंट्स होंगे वो बात नहीं बनने वाली। ओपन एट द टॉप का मतलब क्या होगा भाई, टॉप यूनिक नहीं है, ठीक है, टॉप यूनिक नहीं है, तब दिक्कत आ जाती है बहुत बड़ी। अच्छा ऐसे ही देखो ये इस डायग्राम की क्या खास बात है भाई, ओपन एट द बॉटम भी है, ठीक है, क्या खास बात है, ओपन एट बॉटम, बॉटम पे भी ओपन है। ओपन होने का मतलब तो ये याद रखना है भाई, obviously it is never a lattice, ठीक है, ये भी लैटिस नहीं बनने वाला, ठीक है जी, इट इज नेवर लैटिस, ठीक है। कारण, कारण आपको समझ में आ रहा होगा, मतलब ओपन एट द बॉटम मतलब क्या होगा, बॉटम यूनिक नहीं है, बॉटम यूनिक नहीं है मतलब नीचे दो दो तीन तीन एलिमेंट्स नजर आ रहे हैं। देखो नीचे दो एलिमेंट्स नजर आ रहे हैं ना, बॉटम पे दो एलिमेंट नजर आ रहे हैं ना, बस वहीं पे हम लोग फंस गए, ठीक है जी। तो it is never a lattice. अच्छा जी, अब ओपन एट द बॉटम की आप ब्रैकेट में लिख सकते हैं, कारण क्या है भाई, ए एंड बी ये आपको नजर नहीं आने वाला, ठीक है जी। ओके, ए सॉरी डी नहीं है, बी है भाई, B, sorry for that, B, A and B ये हमें नजर नहीं आ रहा, ओके, अगर ए एंड बी हमें नजर नहीं आ रहा तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पे गड़बड़ हो गई है ना। तो मतलब ये जो ये, ये चीज क्या थी भाई, ई और एफ वाली बात क्या थी भाई, एल यू बी वाली बात थी, मतलब एल यू बी नहीं मिला था। और यहाँ पे हम क्या कहेंगे भाई, जी एल बी नहीं मिल रहा है, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड नहीं मिल रहा है। तो बस आपको अब समझ में आ चुका होगा, सिंपल सा शॉर्टकट है भाई। अगर ऊपर से ऊपर ढक्कन नहीं लगा हुआ, ऐसे समझ लेना भाई, ऊपर ढक्कन अगर नहीं है, मतलब टॉप ओपन है हमारी, तो उस केस में एल यू बी नहीं मिलने वाला, तो ऑब्वियसली बात है भाई लैटिस नहीं होने वाला है ना। और ऑब्वियसली अगर एल यू बी नहीं मिला है तो हम क्या कहेंगे भाई, एल यू बी अपर बाउंड, ऊपर वाला, ऊपर वाला मतलब क्या होता था भाई, ऊपर क्या होता था, ज्वाइन। तो हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, ज्वाइन semi lattice नहीं बनने वाला ये, ठीक है जी। तो ज्वाइन semi lattice नहीं बनने वाला, ठीक है। साथ साथ लिख दो never lattice and join semi lattice. Similarly यहां लिख देंगे भाई never lattice and meet semi lattice, meet semi lattice भी नहीं होने वाला है ना, क्योंकि जीएलबी नहीं मिला। जीएलबी मतलब नीचे। याद रखने के तरीके मैंने आपको सारे समझा रखे भाई, ये क्योंकि कंफ्यूज करती है टर्म्स, कंफ्यूज करती हैं तो आपको चीजें माइंड में फिट करके रखनी है। हाँ जी, तो ये देखो, ये मैं अब देखो कैसे याद करते हैं, देखो मैं भी ऐसे याद करता हूँ। ये यू, यू टाइप सिंबल है ना, यू मतलब upper bound, upper bound, upper bound क्या होता था भाई, लीस्ट अपर बाउंड। तो लीस्ट अपर बाउंड नहीं मिला, और लीस्ट अपर बाउंड नहीं मिला तो मतलब अपर, ऊपर वाला, ऊपर मतलब वही बात है, ज्वाइन है ना, join me to the party and so on, ऐसे याद रखना है आपको, है ना। ऐसे ही अब ये देखो ओपन एट द बॉटम है, तो मतलब ये देखो नीचे ये जाके कहीं नहीं मिलने वाला है ना, ये देखो ये नीचे कहीं नहीं मिल रहा है ना, नीचे कहीं नहीं मिल रहा है, इसका मतलब क्या हो गई, नीचे वाला क्या होता था भाई, लोअर बाउंड, लोअर मतलब कोई बात है ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड नहीं मिल रहा। आप ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड नहीं मिल रहा, लोअर बाउंड मतलब क्या था भाई, meet me in my office, क्या बोलता था आपका boss, meet me in my office, office में आके मिलो मेरे से, तो आपका सिर झुक जाएगा, आप डर जाओगे, तो नीचे है ना, तो वही बात है। तो ये ए एंड बी है ना, तो जीएलबी नहीं मिल रहा, जीएलबी नहीं मिल रहा मतलब वही बात, मीट, मीट मतलब मीट semi lattice नहीं होगा, ठीक है। ऐसे याद रखना, बार बार चीजें समझा रहा हूँ, बार बार बोल रहा हूँ ताकि आपके माइंड में चीजें फिट हो जाए, सबकॉन्शियस माइंड में चीजें चले जाए, ठीक है, इसलिए मैं बार बार बोलता रहता हूँ। आपको पता है, वैसे मैंने आपको शायद एक बात नहीं बताई, रियल लाइफ एग्जाम्पल से बताता हूँ। एड, ये एड आती रहती है, आप सारा दिन टीवी में एड्स देखते हो ना, आप म्यूट भी कर देते हो, उससे इतना गुस्सा भी होते हो, परेशान भी होते हो, बट फिर भी लगातार एड्स आती रहती है, है ना। जैसे आपने देखा कि कोई भी, जैसे, अ, सपोज करो कोई बिस्किट की एड आ रही है, बार बार एड आई जा रही है, आई जा रही है, कोई नया ब्रांड आया, शाहरुख खान ऐड कर रहा है, सलमान खान ऐड कर रहा है, आपको ऑब्वियस सी बात है पता है भाई सलमान खान, शाहरुख खान इतने हाई क्लास पीपल हैं, इनको क्या फर्क पड़ता है, ये थोड़ी बिस्कुट खाएंगे, चार रुपए पांच रुपए दस रुपए वाले बिस्कुट थोड़ी खाते होंगे, ये तो बड़े एक्सपेंसिव और फॉरेन से प्रोडक्ट्स लाके खाते हैं, इनका काम ये थोड़ी है, दस, दस, दस रुपए के सनफिस्ट का बिस्कुट खाएगा क्या, पांच रुपए का बिस्कुट खाएगा शाहरुख खान सनफिस्ट का, ये उसकी औकात है नहीं, वो बहुत अलग अलग अच्छी चीजें खाते हैं, बट स्टिल वो ऐड कर रहे हैं, आपको ये चीज पता है बट स्टिल वो ऐड कर रहा है ना। आपने दिन में दस से बारह बारी वो ऐड देख ली, अब जब आप सुपरमार्केट में जाओगे ना तो आप बिस्किट्स देख रहे होगे, सनफिस्ट नजर आएगा तो लगेगा अच्छा ये कुछ जाना पहचाना सा है, तो आप उसको उठा के ले आओगे घर। ये सबकॉन्शियस माइंड वाली बातें हैं। तो यही पावर है, बार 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 जितना करते हैं ना काम को तो सबकॉन्शियस माइंड में वो चला जाता है। आपको पता है कि वो आपके साथ चीटिंग कर रहे हैं, शाहरुख खान कभी सनफिस्ट नहीं खाएगा, बट स्टिल उसने ऐड कर दी और स्टिल आप जा करके सुपरमार्केट से सनफिस्ट ले आए। कारण क्या था? बार बार आपने घर पे ऐड देखी थी। आप ऐसे समझो, एक सनफिस्ट का पड़ा है बिस्किट और कुछ अलग अलग बिस्किट्स पड़े हैं जिनका आपने नाम कभी लाइफ में सुना ही नहीं है, तो आप कहोगे क्या एक्सपेरिमेंट करना है यार, सनफिस्ट थोड़ा जाना पहचाना लग रहा है, उठाओ और चलो, है ना। और ये जल्दबाजी में आपने किया है, सब सबकॉन्शियस माइंड से हुआ, ठीक है। सनफिस्ट तो शायद नाम सुना हुआ है, चलो ये उठा लेते हैं और चलते हैं घर। यही परफेक्ट, यही काम एड एजेंसीज कर रही हैं बार बार। तो वही चीज है, मैं भी आपको बार बार चीजें दिखाता रहता हूँ ताकि आपके सबकॉन्शियस माइंड में चीजें चली जाए, ठीक है। ओके चलो आओ वापस अब अपने टॉपिक पे। हाँ जी, तो फिर हमने क्या सीखा भाई, ओपन एट द टॉप हो, sorry open at the top होगा, इसका मतलब वो ज्वाइन semi lattice कभी नहीं बनेगा, और ऑब्वियसली बात है फिर जब जब semi lattice नहीं बना तो फिर लैटिस बनने का कोई मतलब ही नहीं है ना। ऐसे ही ओपन एट द बॉटम, अगर बॉटम पे ओपन होगा तो फिर वो लैटिस ऑब्वियसली बात है कभी नहीं होना, और साथ साथ मीट semi lattice भी कभी नहीं होगा, ठीक है। सॉरी, तो आपको ये सब ध्यान रखना है भाई, ठीक है जी। मीट semi lattice नहीं, अरे मैं इसको ढंग से लिख देता हूँ भाई, ठीक है। एम ई टी हो गया था, मेट semi lattice हो गया था, मेट नहीं है भाई ये मीट है, ठीक है जी। ओके हाँ जी, तो ठीक है जी, मीट semi lattice नहीं होगा, आई थिंक क्लियर होगा सबको, ठीक है जी। तो ओपन एट द टॉप और ओपन एट द बॉटम, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो फिलहाल हमने इस एग्जांपल को क्या कहेंगे भाई, ना तो ये semi lattice है ना ही लैटिस है। semi lattice क्यों नहीं है भाई, क्योंकि ना तो मीट semi lattice निकला ना ही जॉइन semi lattice निकला। जॉइन semi lattice क्यों नहीं निकला भाई, ऑब्वियसली बात है ई और एफ के लिए हमारे को ऊपर अपर बाउंड नहीं मिल रहा, so greatest lower sorry least upper bound नहीं मिल रहा। ऐसे ए और बी के लिए हमारे को ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड नहीं मिल रहा, तो इसलिए ये मीट semi lattice भी नहीं बन पाया, ठीक है। आई थिंक क्लियर होगा सबको। चलो आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग सिक्स्थ एग्जाम्पल पे आते हैं, ठीक है जी। तो ना, फिलहाल मैं क्या कहूंगा, ना तो ये semi lattice है और ना ही ये लैटिस है। चलो अब हम आते हैं जी सिक्स्थ एग्जाम्पल पे। सिक्स्थ एग्जाम्पल देखो, अब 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 बड़ा सिंपल और बड़ा जल्दी जल्दी आप काम करेंगे। बताओ, बिल्कुल सिंपल एग्जाम्पल बताओ भाई, सीधी सी बात, ओपन एट द टॉप है ना, but open at the bottom तो नहीं है, तो बस ठीक है, ओपन एट द टॉप है तो इसका मतलब हम सिंपली क्या कहेंगे भाई, लैटिस तो नहीं है ये, ऑब्वियसली बात है। ओपन एट द टॉप या ओपन एट द बॉटम, दोनों में से कुछ भी हुआ तो वो लैटिस नहीं बनने वाला कभी भी, ठीक है। लिख देता हूँ ये पॉइंट में, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यहाँ यही लिख देता हूँ, ठीक है। ओपन एट टॉप और ओपन एट बॉटम, यहीं से हमें क्या समझ में आएगा कि लैटिस कभी नहीं होगा, ठीक है जी। और फिर आगे मैं लिख देता हूं ओपन ओपन एट टॉप, अगर ओपन एट द टॉप है तो ये ज्वाइन semi lattice कभी नहीं बनेगा। ऐसे ही ओपन एट बॉटम अगर है तो ये कभी भी मीट semi lattice नहीं बनेगा। तो अब इसकी क्या खास बात है भाई, ओपन एट द टॉप है तो सीधे सीधे हम क्या बोलेंगे भाई, ये ज्वाइन semi lattice तो नहीं है, ठीक है जी। तो ये ज्वाइन semi lattice तो नहीं है, but obviously meet semi lattice ये है, ठीक है। मीट semi lattice क्यों है, क्योंकि देखते आपको समझ आ रहा होगा भाई सिर्फ दो ही एलिमेंट्स हैं जो कि रिलेटेड नहीं है, बाकी सारे एलिमेंट्स रिलेटेड हैं। ये दो एलिमेंट्स आपस में, आपस में क्या मतलब ये रिलेट नहीं हो रहे हैं ना, वही बात है, थोड़ा अच्छा बोले तो ठीक है, ये दोनों रिलेट नहीं हो रहे हैं आपस में, मतलब इन द सेंस मैं लिख देता हूँ एक बार, थोड़ा सा ना अच्छा लगेगा आपको। ये देखो ये ए और बी, तो ए और बी की क्या खास बात है, मैं लिख देता हूँ ए बी सी और डी, है ना। तो ए और बी की क्या खास बात है भाई, ना तो ए रिलेट कर रहा है बी से, ना ही बी रिलेट कर रहा है ए से, तो बस ये आपस में रिलेट नहीं कर रहे हैं। बट क्या खास बात है भाई, देखो तो अगर आपस में रिलेट नहीं कर रहे तो इनके लिए हमें क्या क्या चेकिंग करनी पड़ेगी भाई, एलयूबी और जीएलयूबी की, एलयूबी और जीएलबी की। हाँ जी, तो लीस्ट अपर बाउंड देखो भाई, लीस्ट अपर बाउंड आपको इसकी नहीं मिल रही है, बट ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड तो मिल रहा है। ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड इनका क्या है भाई, सी है, है ना। तो सीधी सी बात है भाई, मीट semi lattice तो बन गया, बट ज्वाइन semi lattice नहीं बना, ठीक है जी। आई थिंक मेरे ख्याल से और मुझे बोलने की जरूरत नहीं, मैंने बहुत सिंपल लैंग्वेज में आपको समझा दिया है। चलो जी आ गया भाई एग्जाम्पल नंबर सेवन। हाँ जी, एग्जाम्पल नंबर सेवन, उल्टा, एकदम उल्टा, ठीक है। तो देखते ही बोल देना भाई लैटिस नहीं है, क्यों, क्योंकि या ओपन एट द टॉप या open at the bottom lattice नहीं होता। अच्छा जी, अब बोलो भाई क्या ये ज्वाइन semi lattice है और क्या ये मीट semi lattice है? अब प्लीज मेरे ख्याल से मेरे को ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं, आप समझ पा रहे हो कि भाई ज्वाइन semi lattice आ जाएगा बट मीट semi lattice नहीं आएगा। मीट semi lattice क्यों नहीं आएगा, क्योंकि ये देखो भाई ये एलिमेंट्स, ये देखो ए और बी, ये ए और बी के लिए मैं लिख देता हूँ ए मीट नहीं, मतलब ये मीट नहीं कर रहे, मतलब ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड इनका नहीं मिल रहा है ना, तो ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड नहीं मिल रहा तो ए एंड बी मिसिंग है, ठीक है। हाँ, बट ए और बी हमें पता लग रहा है, ए और बी क्या है भाई, सी, ठीक है, ओके, ए और बी इज योर सी, ठीक है, ये चीज तो हमें दिख रही है, बट ए एंड बी हमें नहीं मिल रहा, ठीक है, ये सी है भाई, ठीक है, आई थिंक क्लियर होगा सबको। चलो ठीक है जी, अब हम आते हैं जी एट्थ एग्जांपल पे। मैं बहुत स्लो चल रहा हूँ, बार बार समझा रहा हूँ भी, ठीक है, चीजें आपके माइंड में फिट हो जाए इसलिए मैं फटाफट थोड़ा सा स्लो स्लो काम कर रहा हूँ, ठीक है जी। चलो जी एट्थ एग्जाम्पल पे अब हम लोग आते हैं। एट्थ एग्जाम्पल है जी हमारा ये, बताओ भाई इसमें क्या होगा, ठीक है, हाँ जी, तो ये ए, ये बी, ये सी, डी, ई और एफ, बोलो भाई फटाफट से ये क्या है, ठीक है, meet semi lattice, join semi lattice और लैटिस क्या है ये। देखो आपको अब देखते समझ आ रहा होगा भाई ना तो ओपन एट द टॉप है ना ही ओपन एट द बॉटम है, ठीक है जी। तो मैं यहाँ पे बोल दूं ओपन एट टॉप, ऐसा कुछ नहीं है भाई, टॉप पे एक यूनिक एलिमेंट है, ढक्कन लगा हुआ है। ऐसे ही ओपन एट बॉटम।
ओपन एट बॉटम, ऐसा भी नहीं है, है ना, नीचे भी ढक्कन लगा हुआ है, मतलब एक, एक ही एलिमेंट है, देखो नीचे ए, ठीक है जी, तो ऐसा तो कुछ नहीं है, तो फिर हमारे को लगा कि ये लैटिस है, नहीं ऐसे नहीं भाई, फटाफट से चेकिंग करो अनरिलेटेड पेयर्स की, ठीक है। अनरिलेटेड पेयर्स देखो, आपको लगेगा कि देखो एक तो बी और सी है ना, देखो बी और सी रिलेट नहीं कर रहे आपस में, और ई और डी भी रिलेट नहीं कर रहे हैं ना, बाकी सब तो कर रहे हैं, देखो बी डी कर रहा है, सी ई कर रहा है, बाकी सब रिलेट कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ बी सी और ई डी रिलेट नहीं कर रहे हैं। तो फटाफट से इनकी चेकिंग करते हैं जरा, ठीक है, बी सी और ई डी की चेकिंग करते हैं। लो जी मेरे को जरा समझाओ बी और सी क्या होगा, बी एंड सी क्या होगा, बोलो भी फटाफट से। अगर आपको प्रीवियस टू प्रीवियस लेक्चर जो मैंने बनाया था that was shortcuts to find extremal elements of poset, उसमें मैंने आपको बहुत अच्छे से और बहुत क्लियरली इस टाइप के एग्जांपल मैंने शो किए थे, बट स्टिल फटाफट से आप मेरे को जरा समझाओ बी और सी मतलब और, और ये लीस्ट अपर बाउंड निकालना है हमने, है ना, लीस्ट अपर बाउंड मतलब ऊपर देखना है ना, तो वही बात है, लो डिफरेंट कलर, तो आपको याद भी आ जाएगा। देखो बी और सी, एक तो ये यहाँ जाके ज्वाइन हो रहे हैं और एक यहाँ जाके ज्वाइन हो रहे हैं। अब देखो ई और डी तो आपस में रिलेटेड नहीं है ना, तो वैसे काटा लगा देंगे हमें बी और सी नहीं मिल रहा, ठीक है जी। ऐसे ही बी एंड सी, हाँ ये तो मिल गया हमें, है ना, क्योंकि मतलब नीचे देखो कहाँ मीट कर रहे हैं, कहाँ, कहाँ मीट कर रहे हैं ए पे, तो ठीक है जी, ये तो हो गया जी ए, ठीक है जी। अच्छा जी, तो फिलहाल हमें अब समझ में आ चुका है कि बी और सी नहीं मिला है, तो यहीं से ही हम लोग क्या कंक्लूजन निकाल देंगे, लीस्ट अपर बाउंड नहीं मिला है, लीस्ट अपर बाउंड नहीं मिला है तो इसका मतलब ये ज्वाइन semi lattice नहीं बनने वाला, क्योंकि हर एक पेयर के लिए चाहिए था। मैंने एक ऐसा पेयर दिखाया था जिसके लिए, जिसके लिए हमारे को लीस्ट अपर बाउंड नहीं मिला। अगर एक भी पेयर ऐसा मिल गया तो हम क्या कहेंगे भाई ज्वाइन semi lattice नहीं है, और ज्वाइन semi lattice नहीं है तो यहीं से कंक्लूजन क्या निकल जाएगी, लैटिस नहीं है, काम खत्म, बस दैट्स इट, ठीक है। अब बात उठती है कि क्या ये semi lattice है या नहीं। देखो ज्वाइन semi lattice तो नहीं मिला, शायद मीट semi lattice मिल जाए, तो फिर हमें डायरेक्टली डायरेक्टली तो बोलना पड़ेगा कि semi lattice तो है, है ना, क्योंकि semi lattice दो टाइप का, एक ज्वाइन और एक मीट, तो दोनों में से कोई भी एक निकला तो हम बोल देंगे कि semi lattice तो है ही है। तो ठीक है जी, तो लैटिस के लिए तो हमारे पास बात खत्म होगी। अब बात उठती है क्या ये मीट semi lattice है या नहीं है। मीट semi lattice का मतलब क्या होता था भाई, मीट semi lattice का मतलब क्या होता था, हर एक पेयर के लिए हमारे को, अ, ग्रे-, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड चाहिए, है ना, ये याद है, ऐसे ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड चाहिए हमारे को हर एक पेयर ऑफ एलिमेंट के लिए। हाँ जी बोलो भाई, क्या हर एक पेयर ऑफ एलिमेंट के लिए ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड मिल रही है हमें? देखो बी और सी के लिए तो मिल चुकी है, अ, क्योंकि ए है वो, है ना, बी और सी के लिए तो मिल चुकी है, मतलब B and C is A. E और डी की बात करना, क्योंकि एक अनरिलेटेड पेयर अभी और रहता है ना हमारा ई और डी। हाँ जी देखो भाई ई और डी देखना है और ई एंड डी देखना है। बोलो भाई ई और डी क्या होगा, आराम से देखो भाई, नीचे देखो ई और डी देखो नीचे वही बात है, अलग कलर में यूज करता हूँ। ई और डी देखो भाई नीचे एक तो सी पे आके मीट हो रहे हैं और एक बी पे आके मीट हो रहे हैं, है ना, तो वही बात है भाई, और सी और बी आपस में रिलेट नहीं कर रहे हैं तो नहीं मिला, ठीक है जी, ई और डी हमें नहीं मिला, ठीक है, ओके जी। तो, अ, सॉरी क्या कर दिया मैंने, sorry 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 for that.
Really sorry, E E and D वाली बात थी भाई, है ना, सॉरी मैं भी कंफ्यूज हो गया। हाँ तो मैं एक बार इसको रब कर देता हूँ। हाँ जी, तो ई एंड डी हमें नहीं मिला है ना, एंड मतलब क्या था ये ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड, तो ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड हमारे को ई एंड डी की नहीं, ई और डी की ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड नहीं मिली। हाँ but least upper bound E और डी की हमें मिल रही है, दैट इज एफ। ठीक है, अब आई थिंक क्लियर हो गया होगा सबको। हाँ जी, तो ई और डी तो एफ हमें मिल रहा है, ठीक है, but E and D, E and D हमें नहीं मिला, तो इसका मतलब हमें यहीं से समझ में आ चुका है कि ये मीट semi lattice नहीं बनेगा। और ऑब्वियसली वो लैटिस तो हम पहले बता चुके हैं कि लैटिस तो नहीं है, है ना। तो ठीक है जी, तो वही बात है, अब gate एग्जाम में बैठे बैठे आपके दिमाग में क्या है वो, वो डिपेंड करेगा कि बीसी पहला पेयर आपने पकड़ा या ईडी पहला पेयर पकड़ा। तो बीसी अगर पहला पेयर पकड़ा तो वहीं से आप बोल के भाग जाओगे कि लैटिस नहीं है, और ऐसे ईडी आपने पहला पेयर पकड़ा तो भी आप बोल के भाग जाओगे कि लैटिस नहीं है। फिर बात उठती है कि semi lattice है या नहीं है, तो बी और सी अगर आपने पहला पेयर पकड़ा तो आपको पता लगेगा कि जॉन semi lattice नहीं है, और ई और डी आपने पहला पेयर पकड़ा होगा तो आपको पता लग जाएगा कि मीट semi lattice नहीं है ना। तो घुमा फिरा करके हम क्या कह रहे हैं कि semi lattice भी नहीं निकला। तो सिंपल बात हम क्या कहेंगे इस एग्जाम्पल के लिए, semi lattice भी नहीं है और लैटिस भी नहीं है। ठीक है, semi lattice भी नहीं मिला और लैटिस भी नहीं मिला। आई थिंक क्लियर होगा होगा सबको। This is eighth example, this is very good example. तो ये जो बात थी, प्लीज ये वही बात है, शॉर्टकट्स बना के मत बैठ जाना कि ओपन एट द टॉप या फिर ओपन एट द बॉटम तो फिर लैटिस वैटिस कभी नहीं होता एंड सो ऑन, बट अगर ओपन नया हुआ मतलब क्लोज हुआ तो फिर वो लैटिस आ ही जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है भाई। ठीक है, प्लीज ध्यान रखना। ये बात तो सिंपल है, ओपन एट द टॉप या open at the bottom lattice कभी नहीं होगा। और ऑब्वियसली बात अगर ओपन एट द टॉप होगा तो फिर वही बात है ज्वाइन semi lattice भी नहीं होगा। ऐसी ओपन एट द बॉटम होगा तो वो मीट semi lattice भी नहीं होगा। बट ओपन वाली बात नहीं, अगर क्लोज आ गया तो फिर भी शायद, तो ये मत सोचना कि क्लोज होगा तो फिर वो लैटिस होगा, होगा, ऐसा कुछ नहीं है भाई, है ना। देखो ये ना तो ओपन एट द बॉटम है, सॉरी ना तो ओपन एट द बॉटम है, ना ही open, open at the top है, बट स्टिल ये ना तो semi lattice निकला ना ही लैटिस निकला। तो फिर यहाँ से फिर एक शॉर्टकट मेरे पास और दिमाग में आ रहा है, मैं वो भी आपको बता देता हूँ। ये देखो इस क्वेश्चन में ना क्या खास बात है, ये देखो जैसे मैंने आपको आ, आ, वो शॉर्टकट्स वाले वीडियो में समझाया था ना, shortcuts to find extremal elements वाले वीडियो में मैंने आपको समझाया था, ये एक्स, जब भी ये एक्स टाइप से सिंबल इस टाइप से कुछ बन रहा होता है ना तो वहां पे हम लोग फंस जाते हैं। ये देखो ए बी सी डी, ठीक है ना, तो ए और ए, ये देखो ए और बी है ना, मतलब लीस्ट अपर बाउंड, तो यहाँ पे अपर बाउंड नहीं मिलने वाला है ना, बट ए एंड बी यहाँ पे तो obviously sorry A and B कह रहा हूं मैं, हाँ जी, तो ये A and B greatest lower bound है ना, यहाँ पे तो वो भी नहीं मिल रहा। तो ये एक एग्जाम्पल बन गया हमारे पास, ठीक है, रादर ये एग्जाम्पल ही बोल देता हूँ मैं, ठीक है, एट्थ एग्जाम्पल था ना, तो मैं इसको बोल देता हूँ this is our ninth example, line खींच देता हूँ मैं यहाँ पे, ये नाइन्थ एग्जाम्पल होगा हमारे लिए, है ना। तो ये जब भी एक्स टाइप से कुछ बन के आएगा वो हमारे को फंसा देता है। यही एक्स टाइप सा यहाँ पे भी देखो हमारे को नजर आ रहा था, है ना, ये देखो इस डायग्राम में भी ये एक्स नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ये देखो मैं हाईलाइट करके दिखाता हूँ आपको, ये देखो ये एक्स हमें नजर आ रहा है, ए बी सी डी, ये देखो ये एक्स हमें नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा, ये देखो ई सी डी बी ई, E C D B E देखो भाई ये एक्स है कि नहीं, हाँ जी, तो ये एक्स है तो वही बात है, ये एक्स नजर आएगा तो हम फंसेंगे फंसेंगे, ठीक है, ये बात सिंपल याद रखना। तो उस केस में भी lattice नहीं आएगा और ना ही ज्वाइंट semi lattice आएगा ना ही मीट semi lattice आएगा, हम लोग फंस जाएंगे, है ना। देखो अब इस केस में हमने जैसे देखा ये एक्स था तो हमने सीधा नजर आ रहा है ए और बी भी नहीं मिल रहा, ए एंड बी भी नहीं मिल रहा, तो ऑब्वियसली बात है भाई ना तो मीट semi lattice होगा, ना ही ज्वाइंट semi lattice होगा, ना ही lattice होगा, सीधी सी बात, इस पे हम कांटा लगा के भाग जाएंगे, ठीक है जी। तो ना ही ये lattice है ना ही ये semi lattice है, ठीक है। सिमिलरली आप चेक कर सकते हैं सी और डी, सी एंड डी, कुछ भी नहीं मिलेगा। आप प्लीज अपने आप चेक करो भाई, मैं से ज्यादा यहाँ पे टाइम पास मत करवाओ, ठीक है, आप अपने आप से चेकिंग करके देख सकते हैं। तो मेन बात यही है, अभी देखो सी और डी देखो नीचे ना दो दो जगह पे मीट कर रहे हैं, सी और डी दोनों नीचे दो जगह पे मीट कर रहे हैं, बी और ए, और बी और ए आपको पता है आपस में रिलेट नहीं कर रहे, तो फिर वही बात है हम लोग फंस गए, है ना। I think आपको याद आ रहा होगा, नीचे हमारे को ग्रेटेस्ट एलिमेंट चाहिए ना, तो देखो ए और बी आपस में रिलेट नहीं कर रहे, तो फिर उनमें से मैं कैसे बोलूं कौन ग्रेटेस्ट है कौन नहीं है, जब रिलेट ही नहीं कर रहे तो कैसे आंसर कर रहे हैं ना, क्योंकि ग्रेटेस्ट का मतलब क्या होता है भाई सारे एलिमेंट उससे रिलेट करेंगे, एंड सो ऑन। प्लीज बार बार चीजें रिपीट नहीं करूंगा भैया ना, आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे, टाइम वेस्ट होगा बहुत ज्यादा, ठीक है जी। तो नाइन्थ एग्जाम्पल हमारा क्लियर है। चलो अब हम आते हैं जी टेंथ एग्जाम्पल पे, ठीक है। Let's see the tenth example. देखो अगर मैं ये बोलूं तो अब काम बस आसान है, अब ज्यादा इतना कुछ नहीं रह गया है ना। रादर ये देखो एक मिनट पहले ना ये देख लो, क्योंकि शायद आपको कंफ्यूज ना करे, है ना। ये एक्स वाली बात जो मैंने बताई है वो नहीं होता तो फिर वही बात है, आपको कंफ्यूज ना करे। रादर मैंने ये बताया भी था आपको, है ना, जो एक्सट्रीमल एलिमेंट्स ऑफ पोसेट का मैंने वीडियो बनाया था, वहां पे मैंने आपको समझाया भी था अच्छे से, shortcuts to find extremal elements of poset, है ना, वहां पे मैंने आपको समझाया था। अगर ये बीच में वर्टेक्स बैठा है तो फिर हमारे को कोई टेंशन नहीं रह जाती। प्लीज मैं अब ये चीज आपके लिए होमवर्क में छोड़ रहा हूँ, आप अपने आप से चेक करेंगे। A B C D E F और ई जी, बीच में वर्टेक्स है, बस ये डिफरेंस आया। टेंथ एग्जाम्पल और एट्थ एग्जाम्पल में सिर्फ यही डिफरेंस है, टेंथ में ये बीच में एक वर्टेक्स आ गया। प्लीज आप अपने से चेकिंग करेंगे, ये भाई lattice निकलेगा, ठीक है, और ऑब्वियसली फिर semi lattice भी निकलेगा, मतलब मीट semi lattice और ज्वाइंट semi lattice दोनों निकलेगा। आप प्लीज अपने आप चेकिंग करेंगे भैया ना, प्लीज। अगर आपको जरा सा भी डाउट आ रहा है तो मेरा extremal elements of poset, shortcuts to find extremal elements of poset, ये वीडियो देखो, मैंने वहां सारा कुछ अच्छे से प्लीज प्रॉपरली एक्सप्लेन किया था, ठीक है। मेरे से बार बार चीजें मत बुलवाओ, टाइम बर्बाद होगा और कुछ नहीं। सिंपल बात बस मैं इतनी कह देता हूँ। ये देखो अगर आपको डाउट जरा सा भी आता है तो बी और सी रिलेटेड नहीं है ना, तो आप जरा मुझे फटाफट से समझा दो बी और सी क्या होगा और बी एंड सी क्या होगा। अगर आपने मुझे बता दिया तो मैं समझ जाऊंगा आपके कंसेप्ट क्लियर हो चुके हैं। बोलो भाई फटाफट से, बी और सी बताओ, बी एंड सी बताओ, ठीक है। बी और सी, बी और सी मतलब अपर बाउंड, तो ये जी है ना, least upper bound. B and C मतलब ए, ठीक है। आपको देखते समझ आ रहा होगा भैया ना, मेरे ख्याल से मेरे को बोलने की जरूरत नहीं है। ऐसे ई और डी रिलेट नहीं कर रहे हैं तो ई देखो ना ना करते मैंने एक्सप्लेन कर ही दिया आपको। ई और डी अपर बाउंड देखो भाई एफ, E and D, lower bound देखो भाई जी, लो जी बस हमारा काम खत्म, ठीक है जी। तो ऑब्वियसली बात है lattice आएगा और साथ साथ semi lattice तो आएगा ही आएगा, ठीक है जी। ओके जी, टेंथ। अब हम आते हैं जी इलेवेंथ एग्जाम्पल पे। बहुत एग्जाम्पल्स मैं करा रहा हूं ताकि माइंड में चीजें एकदम फिट हो जाए, आप कभी भूलो मत, ठीक है जी। ओके जी, तो ये देखो, ये ठीक है, ये सब वर्टिसेस हैं ए बी सी डी और ई। बोलो भाई फटाफट से, क्या ये lattice है? तो आपको पहले देखना पड़ेगा कौन कौन से अनरिलेटेड पेयर्स हैं। तो बी और ई, बी एंड ई ये निकालना है, ई और सी, ई एंड सी ये निकालना है, बी और सी, बी एंड सी ये निकालना है, ठीक है। हमारे को ये तीन पेयर चेक करने पड़ेंगे। फटाफट से मुझे जरा बता दो क्या आएगा क्या नहीं आएगा। देखो भाई बी और सी, ठीक है ना, बी और ई, ठीक है, ये देखो भाई फटाफट से, ऊपर ऊपर कहाँ मीट कर रहे हैं, डी पे, ठीक है जी। ऐसे बी एंड ई देखो नीचे ए पे मीट कर रहे हैं, ई और सी, ई और सी देखो भाई ऊपर डी पे, E and C, E and C नीचे ए पे, बी और सी, बी और सी ऊपर डी पे, B and C, B and C नीचे ए पे। बस हमारा काम खत्म, हम सिंपल बोल देंगे ये lattice है और ऑब्वियसली semi lattice भी है, ठीक है। अगेन अगर आप चाहते तो यहाँ पे वही शॉर्टकट लगा सकते थे कि ना तो ये open at the top open at the bottom वाली बात भी नहीं है और ये चीज भी इसमें नजर नहीं आ रही, ठीक है। प्लीज ध्यान रखना ये चीज नजर नहीं आनी चाहिए। अगर बीच में यहाँ पे वर्टेक्स है तो फिर वो बात गड़बड़ हो जाती है ना, फिर वो नहीं चेक करना है ना। ये देखो जैसे बार बार समझा रहा हूँ भैया ना, टेंथ एग्जाम्पल में ये वर्टेक्स वाली बात थी, है ना। नो डाउट ये हमारे पास एक्स ये सिंबल हमारे को नजर आ रहा था, है ना, ये चीज हमारे को नजर आ रही थी इस ग्राफ के अंदर, ऐसे डायग्राम ऐसे ग्राफ ही है इसमें नजर आ रही थी, बट ये बीच में ये वर्टेक्स है वो थोड़ा सा दिक्कत कर देता है। Let me use different colour, ये जो है ना ये वर्टेक्स ये गड़बड़ कर देता है बहुत बड़ी, ठीक है। हाँ जी, तो प्लीज यहाँ पे वही चीज है, ये बैठा है, ये देखो ये ये ना तो ये वाली बात है, मतलब ये वर्टेक्स वाली बात तो हमें करनी नहीं, इसको छोड़ो, यहाँ से हटाओ इसको। हाँ, तो मेन बात क्या है भाई, ना तो हमारे को ये नजर आ रहा है और ना ही ओपन एट द टॉप ना ही ओपन एट द बॉटम है, तो बस ठीक है, हम सिंपली क्या है भाग सकते थे कि ये lattice है, बट वही बात है थोड़ा सा तरीका ना गलत है, है ना, ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि कई बारी दोनों चीजें नहीं होंगी ना और उसके बावजूद भी lattice नहीं आएगा। मैं आपको ऐसे एग्जांपल्स भी दिखाता हूँ, बात समझ रहे हो मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ? मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ, ये देखो मैं ये, ये चीज सिंपली कहना चाह रहा हूँ कि ना तो आपको ये नजर आएगा, ये भी नहीं मिलेगा, और ना ही ओपन एट द टॉप होगा, ना ही ओपन एट द बॉटम होगा, ठीक है, बट स्टिल वो lattice नहीं निकलेगा। ऐसे एग्जाम्पल्स भी हैं मेरे पास, ठीक है, मैं अभी आपको दिखाता हूं, फिर आपको थोड़ा सा और क्लियर हो जाएगा, बट बेसिक सा कंसेप्ट आपको क्लियर है, है ना, ये चीज नजर आ रही है, ये lattice आ रहा है। अच्छा एक एग्जाम्पल और देखो, उसके बाद फिर मैं ये थोड़े एक्सेप्शनल एग्जाम्पल्स भी दिखाऊंगा आपको, ठीक है जी। ओके, एक एग्जाम्पल बस और देखो, ठीक है, तो वैसे ना मैं आपको बता देता हूँ, ये जो हमने बनाया ना इसको हम काइट लैटिस बोलेंगे, ठीक है, इसको हम लोग बोलेंगे जी काइट लैटिस, पतंग की तरह है ना ये, काइट की तरह है, इसके लिए इसको काइट लैटिस कहते हैं। ये कोई स्टैंडर्ड नेम नहीं है, बट इसको आगे मैं जब, अ, डिस्ट्रीब्यूटिव लैटिस के टॉपिक पे आऊंगा तो वहां बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, इसका बहुत यूज होगा आगे, ठीक है, इसलिए मैं इसका नाम आपको अभी बता रहा हूँ काइट लैटिस। इसको हम लोग पेंटागोनल लैटिस कहते हैं, ये स्टैंडर्ड नेम है, ठीक है जी, पेंटागोनल लैटिस ये स्टैंडर्ड नेम है, this is a standard name, तो ये आपको रखना है माइंड में, सीधा सीधा आ सकता है पेंटागोनल लैटिस के बारे में कुछ कुछ बताओ एंड सो, तो प्लीज याद रखना। हाँ जी, तो बताओ फटाफट से, हमने अभी बता दिया मैंने पेंटागोनल लैटिस, तो प्लीज ये आपके लिए होमवर्क है, आप अपने चेकिंग करेंगे, दिस इज लैटिस, तो ऑब्वियसली semi lattice भी आएगा। चलो भाई, तो ये कौन सा एग्जाम्पल हो गया अभी हमारे पास, ट्वेल्थ एग्जाम्पल, ठीक है। अच्छा जी, अब आते हैं जी हम थर्टींथ एग्जाम्पल पे, जो थोड़ा सा शायद आपको टिपिकल लगेगा, ठीक है, तो ध्यान से करना भाई इस टाइप के एग्जाम्पल को। ये देखो, जैसे अगर मैं आपको ये कहता, ये देखो A B C D E F G और एच, बताओ भाई क्या ये लैटिस है? देखो अब इसमें क्या खास बात है अभी, इसलिए मैंने कहा था कि शॉर्टकट मत लगाना ना, तो इसमें आपको ये नजर आ रहा है open at the top, short में लिखता हूं, ओपन टॉप नहीं है, ओपन बॉटम नहीं है, बट स्टिल खास बात देखो भाई, अनरिलेटेड पेयर्स की चेकिंग करनी होती है ना आपको, तो अनरिलेटेड पेयर्स देखो भाई बी सी ई एफ, ये तो आपको ठीक है नजर आ जाएगा, प्लीज मेरे से टाइम पास मत कराओ। इस टाइप का एग्जांपल मैं ऑलरेडी पहले ये देखो ऊपर करा चुका हूं, दिखाऊं मैं आपको, ये देखो ये कराया था मैंने एग्जांपल, ये रहा एग्जांपल थ्री, एच मैंने करा रखा है, बस अब जी से एक नीचे एच लाइन मैंने ड्रॉ कर दिया बस, और कुछ नहीं किया, ठीक है ना। हाँ जी, तो प्लीज ये सब मैं चेकिंग ऑलरेडी कर चुका हूँ, तो आपको मैं सब बाकी फालतू की चेकिंग नहीं करा रहा हूँ। आप बस मेरे को सिंपली ये बताओ एच और ए क्या ये आपस में रिलेटेड है? नहीं। ऐसे ही एच और ई ये भी आपस में रिलेट नहीं कर रहे, ऐसे ही एच और एफ भी नहीं कर रहे, एच और बी, एच और सी, कोई रिलेट नहीं आपस में। प्लीज आप अपने चेकिंग कर सकते हैं। बस आप कोई भी पेयर उठा लो, मैं उसकी आपको दिखा देता हूँ। देखो भाई ए और एच बताओ, ए एंड एच बताओ, बोलो भाई फटाफट से, ए और एच बोलो भाई, ऊपर ऊपर कहाँ जाके मीट कर रहे हैं ये ए और एच, ठीक है। देखो ए और एच ऊपर जाके जी पे मीट कर रहे हैं, तो ये तो ठीक है, हमारी आपकी मैं बात मान गया आपकी, है ना। ए और एच मतलब ऊपर देखना ना, least upper bound, least upper bound, तो ए और एच दोनों ऊपर जी पे जाके मीट कर रहे हैं, मैं आपकी बात मानता हूँ। बट नीचे कहाँ, सॉरी ऊपर ज्वाइन बोलना चाहिए था, सॉरी फॉर दैट, ऊपर कहाँ ज्वाइन कर रहे हैं, जी पे बात बन रही है। वही बात है, मैं थोड़ा, अ, मतलब प्रॉपर वे से समझाता हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना आए कभी भी, है ना। ऊपर हमेशा ज्वाइन बोलना है, नीचे हमेशा मीट बोलना है ताकि आपको याद रहे। ऊपर वाला मतलब ज्वाइन semi lattice, नीचे वाला मतलब मीट semi lattice, इसलिए मैं आपको ऐसे बोलता रहता हूँ, ठीक है जी। ए एंड एच मतलब ए और एच नीचे मीट कहाँ कर रहे हैं, कहीं नहीं कर रहे, ठीक है जी। तो ऑब्वियसली यहीं से हमने क्या कंक्लूजन निकाल दी कि ये मीट semi lattice नहीं है, और ऑब्वियसली अगर मीट semi lattice नहीं है तो लैटिस कहाँ से निकालोगे, आई थिंक क्लियर हो गया सबको, ठीक है। बस वही प्रॉब्लम है, है ना। तो अपर बाउंड तो आपको मिलती रहेगी, सॉरी लीस्ट अपर बाउंड तो आपको मिलती रहेगी, बट ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड नहीं मिलेगी। ऐसे देखो ई और एच ऊपर जी पे ज्वाइन कर रहे हैं, एच और एफ ऊपर जी पे ज्वाइन कर रहे हैं, बी और एच भी जी पे, सी और एच भी जी पे, सब ठीक है बात एकदम, मैं आपकी बात मानता हूँ, बट मीट वाली बात में हम लोग फंसेंगे, ठीक है जी। तो ए और एच भी नहीं मिलेगा, ऐसे ही आपको ई एंड एच नहीं मिलेगा, ऐसे ही एफ एंड एच नहीं मिलेगा, ठीक है जी, ऐसे ही सी एंड एच ये भी नहीं मिलेगा। तो घुमा, बस एक नहीं मिलता वहीं पे कांटा लगा देंगे, तो ठीक है जी। तो ये लैटिस नहीं निकला, बट ठीक है मैं आपकी बात मान रहा हूं, ये ज्वाइन semi lattice तो मिल चुका है, ठीक है जी, this is join semi lattice, ठीक है। तो ज्वाइन semi lattice तो एक तो है ना, तो इसलिए ये semi lattice तो है, ठीक है जी। तो हम यहीं से क्या कह सकते हैं कि semi lattice तो है बट लैटिस नहीं है, ठीक है। तो इसलिए ये एग्जांपल मैंने दिखाया ताकि आपके माइंड में चीजें फिट रहे, रट के मत बैठ जाना कि ये एक्स नजर नहीं आ रहा, open at the top open at the bottom नहीं तो वो लैटिस होगा ना, ऐसे मत बोलना, ठीक है। और वही बात है, थोड़ा सा ना विजुअलाइजेशन का फर्क है और कुछ नहीं। अगर आप चाहते तो इस एस एच को नीचे ले जाते हैं ना, मैं थोड़ा सा दिखाऊं इसको, देखो इस एस को आप नीचे भी लेके आ सकते थे, यहाँ पे, यहाँ पे एच दिखाते तो फिर आप बोल सकते थे कि ये ओपन एट द बॉटम वाली बात है, इसीलिए ये मीट semi lattice नहीं आ रहा। मैं आपकी बात मान सकता था, बट वही बात है gate एग्जाम में इतना शायद आपका माइंड चले ना चले मैं नहीं मान सकता, है ना, तो इसलिए फिर मैंने थोड़ा सा अच्छे से आपको क्लियर कर दिया। समझ में आया मैंने क्या किया? देखो मैं एक बार दोबारा से दिखाता हूँ आपको, ये देखो मैं अलग कलर से दिखाता हूँ। एच मैंने यहाँ बनाया ना, तो आप क्यों टेंशन ले रहे हो, एच को आप यहाँ बना देते ना, तो अब आप देखो तो हम यहाँ से क्या कह सकते थे भाई, देखो बॉटम यूनिक नहीं है, है ना, तो ओपन एट द बॉटम है, तो इसलिए ये मीट semi lattice नहीं आएगा। आप इस टाइप से सोच सकते थे, ठीक है। बट वही बात है, इतना शायद gate एग्जाम में माइंड चले ना चले, तो इसलिए मैंने आपको प्रॉपरली सारा समझा दिया है, ठीक है जी। अब आ जाओ जी, बस मेरे ख्याल से और मेरे को एग्जाम्पल देने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ टाइम पास होगा, ठीक है जी। चलो एक, एक आधा और एग्जाम्पल देखो भाई, है ना, थोड़ा सा और कुछ नहीं होगा, मतलब वही बात है, चीजें थोड़ी माइंड में फिट हो जाएंगी और कुछ नहीं, ठीक है। हाँ जी, तो कौन सा एग्जाम्पल हुआ ये थर्टीन, तो एग्जाम्पल फोर्टीन, एग्जाम्पल फोर्टीन देखो, एग्जाम्पल फोर्टीन में हम लोग ये देखते हैं, लो, ठीक है, ये तो भाई अब मेरे को कोई भी बता देगा देख के, ए बी सी डी और ई, ठीक है जी। तो मैं इसको सिंपली क्या बोलूंगा भाई, ओपन एट बॉटम है ये, ठीक है। नीचे देखो, नीचे दो दो है ना, ओपन एट द बॉटम है, तो ऑब्वियसली ये मीट semi lattice नहीं निकलेगा, बट आप अपने आप से चेकिंग कर सकते हैं, ज्वाइन semi lattice निकलेगा, और क्योंकि ये मीट semi lattice नहीं निकला तो ऑब्वियस ही बात है लैटिस भी नहीं निकलेगा, ठीक है जी। ओके जी, बस एक लास्ट एग्जांपल और, ठीक है, उसके बाद हमारा काम खत्म।
ये बड़ा ब्यूटीफुल एग्जांपल है, ये पर्सनली मुझे बहुत अच्छा लगता है। ये अभी तक gate एग्जाम में आया नहीं है, इसलिए इस पर तारे बना लो, आगे आने वाले सालों में आ सकता है, ठीक है। आपको लगेगा ये open at the bottom, open at the, open at the top, open at the bottom, कुछ भी नहीं है, है ना। तो ऑब्वियसली बात है लैटिस, मैं, मैं इसलिए बार बार समझा रहा हूँ, मत बोलना ऐसे, प्लीज मत बोलना, है ना। अपने आप प्रॉपरली चेकिंग करो। देखो भाई ए बी सी डी, ठीक है जी, ए सबसे रिलेट कर रहा है, अनरिलेटेड पेयर देखो, बस मेरे से कुछ मत बात करो, आप बस अनरिलेटेड पेयर देखो। अनरिलेटेड पेयर कौन से हैं भाई, बी और सी है, तो इसलिए हम ये सब करेंगे, है ना। ये आपको नजर आ ही रहा है देखते ही, बी और सी, ऊपर देखो कहाँ जा रहे हैं, डी पे, बी एंड सी ए पे, ठीक है जी। तो अभी तक हमारे को कुछ नहीं समझ में आया यहाँ से। और अनरिलेटेड पेयर कौन से हैं और बताओ, बहुत सारे हैं भाई। ए ई अनरिलेटेड है, बी ई अनरिलेटेड है, सी ई अनरिलेटेड है, डी ई अनरिलेटेड है। और खास बात क्या है भाई, ना तो आपको ए और ई मिलेगा, ना ही ए एंड ई मिलेगा, है ना, क्योंकि ए और ई आपस में रिलेट नहीं कर रहे हैं, और ई तो आगे किसी से रिलेट भी नहीं करता। तो ना तो आपको, ये देखो मैं लिख के दिखाऊं, ना तो आपको ए और ई मिलेगा, ना ही ए एंड ई मिलेगा। सिमिलरली आप बाकी सब के लिए अपने आप देखना, नहीं मिलने वाला। जो ऑब्वियसली बात है ए के लिए नहीं मिला तो फिर बी सी डी के लिए तो मिलना ही नहीं है, है ना। हाँ जी, तो ए और ई हमें नहीं पता, ए एंड ई हमें नहीं पता, तो क्योंकि हमारे को ए और ई नहीं मिला, मतलब लीस्ट अपर बाउंड नहीं मिला, अपर बाउंड नहीं मिला तो इसका मतलब, इसका मतलब क्या हुआ, अपर बाउंड नहीं मिला तो ज्वाइंट semi lattice ये नहीं निकलेगा। सिमिलरली ये यहीं से ही ए एंड बी मतलब ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड नहीं मिला, लोअर बाउंड नहीं मिला तो मतलब मीट semi lattice नहीं मिलेगा। तो ऑब्वियस ही बात है, यहीं से हमें समझ में आ चुका है कि लैटिस भी नहीं मिलेगा। आई थिंक क्लियर होगा होगा सबको, ठीक है। तो ये बहुत ब्यूटीफुल एग्जांपल है, बार बार समझा रहा हूँ भाई। अब वही बात है, क्योंकि जब मैं ऑफलाइन क्लासेस में पढ़ाता था तो बच्चे ये अपने आप से शॉर्टकट बना के बैठ जाते थे कि लो जी ये आ गया, ये open at the top, open at the bottom हो तो हम लोग फंस जाएंगे, है ना, मतलब वो लैटिस नहीं होगा, बाकी सारे लैटिस होंगे ना, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। हाँ, और वही बात है, विजुअलाइज करने वाली बात है। अगर आप विजुअलाइज करना चाहते हो तो आप ऐसे सोच सकते थे, ई को उठा के ऊपर कर दो, है ना, कौन रोक रहा है आपको। ये जो ई है मैं अलग कलर से दिखाता हूँ, देखो ई आप यहाँ पे मान लो, नीचे दिखाया ना मैंने जान के, ताकि आप कंफ्यूज हो। अगर आपको मैंने ई ऊपर दिखाया तो आप बोलते हो ओपन एट द टॉप है, ओपन एट द टॉप है तो पक्की बात है भाई ये ज्वाइंट semi lattice नहीं मिलने वाला, है ना। ऐसे ही अगर हम यहाँ बोल देते कि ये देखो ई अगर यहाँ होता तो ओपन एट द बॉटम होता, तो हम क्या देते कि ये मीट semi lattice नहीं मिलने वाला, ठीक है ना। तो वही बात है, विजुअलाइज करने वाली बात है। ये जो ई है अगर आप इसको ऊपर मान लेते तो ओपन एट द टॉप है, और इस ई को आप नीचे मान लेते तो ओपन एट द बॉटम है। तो ऑब्वियसली बात है दोनों है ना, ओपन एट द टॉप भी ओपन एट द बॉटम भी है, तो ऑब्वियसली बात है ये semi lattice भी नहीं मिलेगा, है ना। तो यहीं से हम फाइनली लिख देते हैं कि ये semi lattice भी नहीं निकलेगा और लैटिस भी नहीं निकलेगा। आई थिंक क्लियर हो गया होगा सबको मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। चलो ठीक है जी, दैट्स इट। मैंने 15 एग्जांपल्स करा दिए हैं, this is more than enough. इसके ऊपर हमें को पढ़ने की जरूरत नहीं है। gate एग्जाम में कोई भी कैसा भी ऐसे डायग्राम में क्वेश्चन आएगा, आप फटाफट उसको बता पाओगे कि लैटिस है, semi lattice है, मतलब लैटिस है या नहीं है, और मीट semi lattice है या नहीं है, ज्वाइंट semi lattice है या नहीं है, ठीक है। आई थिंक आप समझ पा रहे होंगे। चलो ठीक है, दैट्स इट। चलो अब हम, अब हमारा जो फर्स्ट टाइप के एग्जांपल्स थे वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम लोग पोसेट्स उठाएंगे और चेकिंग करेंगे, ठीक है। ये देखो मैंने आपको शुरू शुरू में समझाया था, ये देखो फटाफट से ऊपर ये देखो मैंने बताया था ना दो तरह के एग्जांपल्स हम लोग देखेंगे। यही फायदा है देखो पेन टैब का, मैं आपको सारा कुछ आंखों के आगे है मेरे, मैंने कुछ रब नहीं किया है। एक स्टूडेंट ने मेरे को कमेंट करके बताया भी था कि सर पेन टैब का थोड़ा सा ज्यादा फायदा होगा, है ना, क्योंकि मेरे को कुछ यहाँ से हटाना नहीं पड़ता, तो मैं ऊपर नीचे करके आपको फटाफट से दिखाता चल जाऊंगा, है ना। हाँ जी, तो देखो ये मैंने बोलता ना एग्जाम्पल दो दिखाऊंगा, ऐसे डायग्राम वाले और पोसेट वाले। तो ऐसे डायग्राम वाले एग्जाम्पल्स मैं लिख देता हूँ, ये देखो दीज आर ऑलरेडी कंप्लीटेड। अब हम पोसेट वाले एग्जाम्पल स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है जी। तो अब सीधे सीधे मैं आपको पोसेट्स दूंगा और आपको मुझे बताना है, ठीक है, पोसेट्स देंगे हम लोग और आप मुझे बताएंगे कि ये lattice हैं, मीट semi lattice हैं, जॉइंट semi lattice हैं, ये क्या है, ठीक है। चलो जी अब हम लोग फटाफट से शुरू करते हैं। लो जी सबसे पहला एग्जाम्पल, ठीक है, the very first example is, हाँ the very first example is z और लेस देन इक्वल टू, ठीक है, z और लेस देन इक्वल टू। मुझे जरा समझाओ क्या ये हमारे पास, रादर अच्छा लिखते हैं z प्लस और लेस देन इक्वल टू, बताओ क्या है ये। देखते आपको समझ आ रहा होगा भाई इट इज अ टोसेट, है ना। मेरे ख्याल से मेरे को बोलने की जरूरत नहीं है, आप प्लीज मेरा टोसेट का वीडियो देखो, मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, और सीधा वहीं से हम बोल देंगे टोसेट है तो पक्की बात है lattice है, ना। वन वे थ्योरम मैंने अभी आपको समझाई थी, रादर प्रीवियस लेक्चर में भी समझाई थी, कहो तो ऊपर करके दिखाऊं, नहीं तो आपको पता होगा, है ना। दिखाऊं क्या ऊपर? नहीं, मेरे ख्याल से जरूरत नहीं है, मैंने आपको पहले भी बहुत बार समझाया ना। अभी थोड़ी देर पहले जब मैं रिवीजन कर रहा था तो वहां पे मैंने आपको समझाया था every poset is a lattice, ठीक है। वन वे थ्योरम हमने देख रखी है, तो ठीक है, ये देखते समझ आ रहा होगा आपको टोसेट है तो lattice आई है, ठीक है। अच्छा अब वही बात है, मैंने प्रीवियस लेक्चर में आपको समझाया भी था, है ना, कहो तो ऊपर करके दिखा दूं, बट स्टिल मैंने आपको क्लियर किया था कि अगर रिलेशन हमारी लेस देन और इक्वल टू वाली चल रही है और ए रिलेट कर रहा है बी से, तो हम लोग यहां से क्या निकालते थे भाई, जी एल बी। बताओ भाई ए, या वही बात है, जी एल बी क्यों लिख रहे हैं आप, सीधा सीधा लिखते हैं ना, उसमें ए रिलेट कर रहा है बी से तो सिंबल के फॉर्म में लिखते हैं। ए और बी बताओ, ए एंड बी बताओ, बोलो भाई फटाफट से। ए और बी क्या होता था भाई, ए और बी हमारा होता था ऊपर ना, ऊपर मतलब बी, और A and B, A and B मतलब नीचे, नीचे मतलब ए, है ना। तो हम, और less than equal to relation चल रही है तो ए और बी रिलेट कर रहे हैं तो A is less than equal to B, है ना। तो यहीं से हम क्या कहते हैं, रिलेशन क्या है भाई, A is less than equal to B, है ना। तो फिर ए और बी मतलब लीस्ट अपर बाउंड हमारे पास बी आ रही है, तो इसका मतलब क्या हो गया भाई, मैक्सिमम, ठीक है, that is nothing but maximum of A and B. और ये ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड क्या होगा भाई, minimum of A and B, ठीक है। अब वही बात है भाई, ए और बी बराबर भी तो हो सकते हैं, बराबर होंगे तो वही वही का वही एलिमेंट उठ के आ जाएगा, वही एज ए अपर बाउंड मतलब ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड भी वही होगा और लीस्ट अपर बाउंड भी वही होगा। मतलब सिंपली अगर मैं आपको ऐसे बोलूं, वही बात है, बेसिक है, बट स्टिल आप कंफ्यूज ना हो जाओ इसलिए मैं बोल देता हूँ। A is related to A ना, why, just because A is less than equal to B, है ना। यहाँ पे ए भी मैं ले रहा हूँ, आप यहाँ पे जेड प्लस ए एलिमेंट्स उठा सकते हैं, तो वही बात है, मैं प्रॉपर नंबर नहीं लिख रहा हूँ, वन टू थ्री फोर फाइव जो मन करे आप वो ले सकते हो, मैंने सिर्फ सिंबल से लिखा दिया ताकि आपको चीजें थोड़ी सी ज्यादा क्लियर रहे। A is related to A मतलब two is related to three is related to three, four is related to four and so on. तो इस केस में अगर मैं आपसे पूछता कि ए और ए बताओ, ए एंड ए बताओ, तो कोई भी बता देगा भाई, दोनों के दोनों ए ही आने वाले हैं, है ना। तो मतलब लीस्ट अपर बाउंड भी और ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड भी दोनों के दोनों ए ही होंगे, ठीक है। लीस्ट अपर बाउंड भी आएगा, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड भी ए ही आएगा। आई थिंक क्लियर हो गया होगा सबको, ठीक है जी। तो ये टोसेट है, हमने क्लियर कर लिया, ठीक है जी। This is example number 1, ठीक है जी। चलो अब हम आते हैं एग्जाम्पल नंबर 2 पे। लाइन खींच देता हूं मैं, ठीक है जी, ओके। अब आ रहे हैं हम लोग एग्जाम्पल नंबर 2 पे। ऐसे ही वही बात z प्लस और ग्रेटर देन इक्वल टू, ये अगर हमने बना दी, प्लीज मेरे ख्याल से मेरे को बोलने की जरूरत नहीं है, this is also a toset, toset है तो पक्की बात है lattice है। वही बात है, मैंने यहाँ नहीं बोला lattice है तो वही बात है, आप समझ चुके होंगे भाई semi lattice भी है। semi lattice है तो मतलब मीट semi lattice भी है और ज्वाइन semi lattice भी है, ठीक है जी। लिख देता हूं मैं प्रॉपरली, कहीं आप लोग कंफ्यूज ना हो जाओ। मीट semi lattice भी है और ज्वाइन semi lattice भी है, ठीक है जी। अच्छा जी, z प्लस और greater than equal to again toset है तो ऑब्वियसली बात है lattice है, lattice है तो पक्की बात है semi lattice है, semi lattice है तो पक्की बात है भाई दोनों चीजें हैं, मीट semi lattice भी है ही है और ज्वाइन semi lattice भी है ही है, ठीक है। मेरे ख्याल से मेरे को और ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है, है ना। और प्लीज मैंने प्रीवियस लेक्चर में आपको समझा रखा है, मेरे ख्याल से मेरे को ज्यादा बार बार बोलने की जरूरत नहीं है। ग्रेटर देन और इक्वल टू वाली बात है ना ये, तो हम बोलेंगे A is related to B, तो इसका मतलब ये सब कॉपी पेस्ट कर रहा हूं मैं, ए और बी हमारा बी है, है ना, और ए एंड बी हमारा ए है, ठीक है जी। ग्रेटर देन इक्वल टू चल रहा है तो मतलब ए इज ग्रेटर देन और इक्वल टू बी वाली बात है, हाँ जी। तो अगर A is greater than equal to B वाली बात है तो पक्की बात है आपको यहीं से ही देखते समझ में आ रहा होगा, ए और बी हमारे पास बी आ रहा है, that is nothing but minimum of A comma B. बिल्कुल उल्टा, ये देखो मैं अभी थोड़ा सा छोटा करके दिखा दूंगा आपको, ठीक है जी। और यहाँ पे वही चीज आएगी maximum of A comma B, ठीक है। थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, आप देखो आराम से देखो, नजर आ रहा है सब लोगों को? यही फायदा ना पेन टैब का, देखो कभी छोटा कभी बड़ा, और आराम से आपको सब आंखों के आगे दिख रहा होगा मैं जो जो कुछ कर रहा हूँ, ठीक है जी। कोई बात है, पूरा मतलब आप मेरे को लाइव नहीं देख पा रहे होगे, मैं जैसे व्हाइट बोर्ड पे पढ़ाता था, बट ये इतना ब्यूटीफुल तरीका मुझे नहीं लग रहा कि शायद मैं व्हाइट बोर्ड पे दिखा सकता है ना, क्योंकि मेरे को रब करना पड़ता था, रब करना पड़ता था तो ऊपर नीचे स्क्रॉल नहीं कर सकता था और चीजें अच्छे से आपको शो नहीं कर सकता था। अब एटलीस्ट सारा कुछ आपकी आंखों के आगे तो है ना, आपको दिख तो रहा है जो जो चीजें मैं बोल रहा हूँ। ये देखो ए और बी मैक्सिमम था ए और बी का, है ना, और यहाँ पे ए और बी मिनिमम आया है। ऐसी ए एंड बी हमारे पास मिनिमम था, यहाँ पे वही बात है मैक्सिमम आ गया। आई थिंक हो गया होगा क्लियर, एकदम सेम सिंपल बात है। ऊपर मैंने आपको दिखाया भी था, है ना, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा? आ, ये सब चीजें आई थिंक क्लियर हो गई होंगी आप लोगों को, बेसिक से बेसिक सी बातें हैं भैया ना, ज्यादा इसमें हम क्या टाइम वेस्ट करें, ठीक है जी। तो ये हो गया जी हमारा सेकंड एग्जाम्पल। अब हम आते हैं जी थर्ड एग्जाम्पल पे।
ठीक है जी। तो प्लीज याद रखना भाई, लेस देन इक्वल टू वाली बात है तो ज्वाइन क्या है और मीट क्या है वो आपको याद रखना है, है ना। तो, अ, लीस्ट अपर बाउंड बोलो या ज्वाइन बोलो या सुप्रीमम बोलो, एक ही बात है। ऐसे ही ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड बोलो या मीट बोलो या इन्फीमम बोलो, है ना, एक ही बात है। तो, अ, लीस्ट अपर बाउंड, सुप्रीमम और ज्वाइन एक ही बात है। ऐसे ही ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड, इन्फीमम और मीट एक ही बात है, है ना। बार बार मैं बोल रहा हूँ चीजें ताकि आपके माइंड में फिट हो जाए, ठीक है जी, ओके जी। तो फिर ए एंड बी हमने देखा था, तो ए आया था that is nothing but your minimum, and A और बी, बी आया था that is nothing but your maximum. तो लेस देन और इक्वल टू के केस में लीस्ट अपर बाउंड मैक्सिमम होगा और ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड हमारा मिनिमम होगा। ऐसे ही ग्रेटर देन और इक्वल टू के केस में बिल्कुल उल्टा हो जाएगा, लीस्ट अपर बाउंड हमारे पास मिनिमम हो जाएगा और ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड हमारे पास मैक्सिमम हो जाएगा, ठीक है। आई थिंक क्लियर हो गया होगा सब लोगों को। चलो ठीक है जी, दैट्स इट। अब हम आते हैं जी थर्ड एग्जाम्पल पे, ठीक है जी। थर्ड एग्जाम्पल देखो, वही बात है, प्लीज मेरे ख्याल से मेरे को बोलने की जरूरत नहीं है। रियल नंबर और less than equal to, again आप समझ पा रहे हो भाई सीधी सी बात है, टोसेट आएगा, टोसेट आएगा तो लैटिस भी आएगा। मैंने एग्जाम्पल ही जबरदस्ती क्यों दिखाया क्योंकि, अ, every toset is not a वो सेट, है ना। तो जेड प्लस वाली बात जो थी वो वो सेट तो आ जाता था, है ना, बट, अ, वही बात है कि, अ, सॉरी ये देखो जेड प्लस और लेस देन और इक्वल टू वाले केस में हमारे पास वो सेट आया था क्योंकि क्लियरली बॉटम होना चाहिए था, है ना। और आर और लेस देन और इक्वल टू के केस में वो सेट नहीं आया था, क्यों? क्योंकि काउंटेबल सेट होना बहुत जरूरी होता था, याद होगा आप लोगों को, है ना। जेड प्लस और ग्रेटर देन इक्वल टू वो सेट नहीं आया था, क्यों? क्योंकि वेल डिफाइंड बॉटम नहीं होता था। याद आ रहा होगा, नहीं याद आ रहा तो प्लीज मेरा टोसेट वो सेट का वीडियो देखो, मैंने वहां एक्सप्लेन किया था। इसलिए just for the sake of revision मैंने ये बस आपको समझा दिया कि रियल नंबर्स और लेस देन इक्वल टू के केस में टोसेट आएगा, टोसेट आएगा तो लैटिस आएगा। वो सेट का वैसे यहाँ पे कोई मीनिंग नहीं था, बट स्टिल थोड़ा सा मैंने रिवीजन के लिए आपको बता दिया और कुछ नहीं, ठीक है। वो सेट नहीं याद आ रहा तो मारो गोली उसको, फिलहाल इस लेक्चर में हमारी जरूरत नहीं है, ठीक है जी। So this is, uh, uh, third example, that is R और less than equal to, it is a toset and hence it is lattice, ठीक है। अब वही बात है भाई, आप ये सब अपना कॉपी पेस्ट कर लेना, मैक्सिमम वाली बात और मिनिमम वाली बात है ना। Greatest lower bound, greatest lower bound will be minimum और least upper bound will be maximum. आप अपने आप देख सकते हैं। ऐसे ही R greater than equal to बन जाएगा, है ना, वही बात है, मैं क्या बोलूं ज्यादा, चलो लिख देता हूँ फटाफट से, R greater than equal to, है ना, again it is a toset and hence it is a lattice. Lattice है तो मीट semi lattice और ज्वाइन semi lattice भी है ही है, ठीक है जी। अच्छा, अब एक बार मैं फटाफट से टाइम देख लेता हूँ मैं, है ना, और फिर हम उसी के हिसाब से आगे बढ़ेंगे। कुछ एग्जाम्पल्स रहते हैं तो हाँ टाइम तो हो गया भाई, ठीक है। चलो इतना ही रखते हैं हम लोग इस लेक्चर में। तो नेक्स्ट लेक्चर में इसी से थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे। दो चार हैं बड़े ब्यूटीफुल एग्जाम्पल्स, अभी तो इतने ज्यादा अच्छे एग्जाम्पल्स नहीं आए हैं, है ना, जो हमारे, अ, पोसेट डायरेक्ट दे रखे हैं ना, हमें डायरेक्ट पोसेट दे रखे हैं और हमें पता लगाने की वो लैटिस है या नहीं है। तो चार एग्जाम्पल्स हमने देख लिए हैं, कुछ एग्जाम्पल्स अभी बच रहे हैं और दो एग्जाम्पल्स हैं बड़े ब्यूटीफुल, वो कोई बात उसमें काफी टाइम लगेगा, मैं आराम आराम से उनको तसल्ली से समझाऊंगा, तो वो हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर अप करेंगे, ठीक है। चलिए ओके, ठीक है, थैंक यू सो मच।